को सरकार की मंशा यही है, सरकार यही चाह रही है कि इसमें हम दिखा दिए एक लाख बाईस हज़ार हमने रिजल्ट दिया, नियुक्ति पत्र अब कितना को बांटेंगे, सत्तर हज़ार होगा कि अस्सी हज़ार, ये तो देखने वाली बात है बस।
कहा जा रहा है एक लाख लेकिन कह रहे हैं कि एक लाख तेईस हज़ार रिजल्ट दे दिए हैं।
और ये, ये अगर अगली बहाली में भी हमको नहीं लगता है जुड़ेगा, अगर वन टू फाइव का वैकेंसी देंगे कि नहीं देंगे ये भी कोई ठीक नहीं है। और अगर जोड़ भी देते हैं अगली वैकेंसी में तो फ़ायदा क्या होगा? एक ही वैकेंसी को आप बार बार निकालिएगा, उससे क्या फ़ायदा है?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। बीपीएससी शिक्षक बहाली का रिजल्ट प्रकाशित कर दिया गया है, लेकिन उसके बाद भी बवाल हो रहे हैं और जिस तरह से कहें बच्चे परेशान भी दिख रहे हैं। हमारे साथ छात्र नेता दिलीप हैं। बच्चे का क्या प्रॉब्लम है आप तो जान ही रहे हैं कि एक उनका मांग है कि एक कैंडिडेट को दो दो जगह रिजल्ट नहीं दिया जाए, लेकिन कल अतुल प्रसाद ने भी इसका पूरी तरह से Twitter पर जानकारी दी, उसको कैसे आप देख रहे हैं?
देखिए, ये हम लोग शुरू से कहते आ रहे हैं कि सीट खाली ना रहे, जितना वैकेंसी निकला उतने पे बहाली पूरा हो। और विज्ञापन में भी यही था कि एक अभ्यर्थी का एक ही जगह रिजल्ट रहेगा, लेकिन ये bihar सरकार और शिक्षा विभाग ने जो हड़बड़ी दिखाई कि रिजल्ट एकदम जल्दी देना है, और बीपीएससी ने जो काउंसलिंग शुरू किया था रिजल्ट से पहले, बहुत पहले, तो शिक्षा विभाग ने उसने उसमें अरंगा लगा दिया, अपने अधिकारियों, कर्मचारियों, शिक्षकगणों को वापस ले लिया, तो उसके वजह से काउंसलिंग नहीं हो पाया। तो बीपीएससी से तो बहाली का मतलब यही था ना कि सारा डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन हो जाता, उसमें जो लोग आ, मतलब डॉक्यूमेंट्स नहीं दे पाते उनको पहले ही बाहर कर दिया जाता। तो ऐसा तो हो नहीं पाया, चूँकि शिक्षा विभाग ने अरंगा लगा दिया, अरंगा लगा दिया गया, तो बीपीएससी तो फिर काउंसलिंग करा नहीं पाई।
के के पाठक और अतुल प्रसाद ने
तो इसके वजह से ये हुआ कि जो अपीयरिंग में भी फॉर्म भरे थे सब लोग अगर इसमें पास कर गए तो आ गए, अगर सीटेट में कोई फेल होगा तो भी इसमें रिजल्ट हो है बहुत का, तो ऐसे ऐसे लोग तो अब आप काउंसलिंग में बाहर हो जाएंगे।
अतुल प्रसाद ने दलील दी नहीं दिया। हाँ,
तो हमारी ये मांग है कि अभी कम से कम ये प्रयास किया जाए कि सीट खाली ना रहे, और जितना भी काउंसलिंग के बाद सीट खाली रहेगा उसके लिए एक लिस्ट निकाला जाए, उसको उस एक और लिस्ट दिया जाए रिजल्ट का, क्योंकि ये प्रोविजनल रिजल्ट दिया गया है, इसमें जो है कहीं भी ये नहीं लिखा है कि अंतिम रूप से चयनित है, ये प्रोविजनल है।
दूसरे सेकंड में नंबर रिजल्ट दिया, फिर रिजल्ट दिया गया। हाँ,
और कहीं भी जब काउंसलिंग कराया जाता है ना कोई भी बहाली में, तो सीट से ज़्यादा लोगों का काउंसलिंग होता है, और इसमें तो सीट से बहुत ज़्यादा कम है, एक लाख सत्तर हज़ार वैकेंसी और एक लाख बाईस हज़ार कुछ दिया गया, तो बहुत कम, तो पचास हज़ार तो लगभग कम वैसे ही आप काउंसलिंग करवा रहे हैं।
लेकिन इसमें रिजल्ट दिया एक लाख तेईस हज़ार रिजल्ट दिया गया, तेईस हज़ार कुछ दिया काउंसलिंग में।
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स से ऊपर हैं, अगर वो योग्यता रखते हैं सारा जितना भी चाहिए, तो उनको अगर सीट खाली है तो नौकरी मिलनी चाहिए इस वैकेंसी में ही। और यही मांग हम बीपीएससी से भी लगातार कर रहे हैं, सरकार से भी कर रहे हैं। तो बीपीएससी के द्वारा सकारात्मक मतलब ये जवाब मिला है कि बीपीएससी अपने तरफ से पूरा प्रयास करेगी कि इसमें आ, हम बीपीएससी से संपर्क किए हैं, आज तो हमें सकारात्मक जवाब मिला है और
क्या सेकंड में भी रिजल्ट दिया जाएगा? सेकंड शिफ्ट
उनका प्रयास है, लेकिन उन लोगों का ये कहना कि सरकार की तरफ से इसमें हमको दिशा निर्देश चाहिए, हम लोग अपने तरफ से सरकार से दिशा निर्देश भी मांगेंगे, प्रयास करेंगे। तो सरकार यानी शिक्षा विभाग अगर इसमें हाँ भर दे, हामी भर दे, हाँ कर दे तो फिर बीपीएससी द्वारा एक लिस्ट जारी किया जाएगा जो अभ्यर्थियों के हित में होगा। हमने उनको सारी बातों से अवगत कराया है आज कि अभ्यर्थियों के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए किसी भी परिस्थिति में और सभी सीटों को भरा जाए अगर योग्य हैं अभ्यर्थी तो। अगर मान लीजिए जहाँ की योग्यता नहीं है, अभ्यर्थी पास नहीं कर पाए, तो वहाँ तो सीट खाली रह जाएगा, तो उसके लिए हम कुछ नहीं कहेंगे।
तो क्या लग नहीं आपको लगता है कि मंशा सरकार की नहीं है सीट को वैकेंट रखने की, इसलिए है कि आगे वैकेंसी दिखाएं कि हमने फिर से इतना वैकेंसी दिखाया, लग रहा है कि ऐसा मंशा से सरकार कर रहा है?
बिल्कुल सरकार की मंशा यही है, सरकार यही चाह रही है कि इसमें हम दिखा दिए एक लाख बाईस हज़ार हमने रिजल्ट दिया, नियुक्ति पत्र अब कितना को बांटेंगे, सत्तर हज़ार होगा कि अस्सी हज़ार, ये तो देखने वाली बात है बस।
कहा जा रहा है एक लाख लेकिन कह रहे हैं कि एक लाख तेईस हज़ार रिजल्ट दे दिए हैं,
और ये, ये अगर अगली बहाली में भी हमको नहीं लगता है जुड़ेगा, अगर वन टू फाइव का वैकेंसी देंगे कि नहीं देंगे ये भी कोई ठीक नहीं है। और अगर जोड़ भी देते हैं अगली वैकेंसी में तो फ़ायदा क्या होगा? एक ही वैकेंसी को आप बार बार निकालिएगा उससे क्या फ़ायदा है? आप यहाँ अगर योग्यता रखते हैं अभ्यर्थी तो उनको नौकरी यहीं दे दीजिए। अगर सारी योग्यता उनके पास है, मान लीजिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि उनका पचपन है, पैंसठ है, फिर भी नहीं रिजल्ट है, तो अगर मान लीजिए वो योग्यता रखते हैं, अगर कटअप तो अभी आया नहीं जो कुछ हम कह सकते हैं, तो आप मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है तय किया गया है, कोई भी बहाली में होता है।
नाइन्थ टेंथ का अभी तक रिजल्ट नहीं दिया गया, कैसे देख रहे हैं आप इसको?
देखिए नाइन टेंथ और ट्वेल्थ का भी एक दो सब्जेक्ट का शायद नहीं आया है, तो उसका रिजल्ट प्रोसेस में है। उनका जो सॉफ्टवेयर का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, तकनीकी कारण है, उसके वजह से रिजल्ट में देरी हो रही है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि आज रात तक या कल तक रिजल्ट आ जाना चाहिए। वो लोग सारी समस्या को दूर करने में लगे हुए हैं। तो ये जो हमको जानकारी मिली है कि प्रोसेस में है, रिजल्ट आ जाएगा आज रात तक या कल तक आ जाएगा। मैंने ये जो प्रॉब्लम है सॉफ्टवेयर का, उनका जैसे ही दूर होगा रिजल्ट आ जाएगा। तो अभ्यर्थियों को थोड़ा वेट करना चाहिए। और दूसरा एक कारण ये भी है कि जो इस तरह से हड़बड़ियाँ की गई रिजल्ट निकालने में शिक्षा विभाग के द्वारा कि हमको काउंसलिंग कराना है ये वो, तो इसके चलते उन लोगों ने जो रिजल्ट तैयार था उसका प्रकाशित कर दिया गया। और नाइन टेंथ का अभी थोड़ा सा विलम्ब हो रहा है कि वो लोग डॉक्यूमेंट्स को भी थोड़ा वेरीफाई कर रहे हैं कि किसी भी तरह से फर्जीवाड़ा न इसमें हो, कोई फर्जी डॉक्यूमेंट्स न लगाए, तो ये सब भी जांच किया जा रहा है। चूँकि अभी जो मामला आ रहा है अभ्यर्थी भी बता रहे हैं, तो उन सब चीज़ों को संज्ञान में लेकर बीपीएससी नाइन टेंथ वाले को अच्छा से रिजल्ट को जांच कर रही है, इसलिए थोड़ा विलम्ब हो रहा है।
रिजल्ट
तो अगर दो दिन चार दिन बाद आए रिजल्ट कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गड़बड़ी नहीं होना चाहिए। शुरू से हम यही कहते आ रहे हैं और अभी भी आज कर रहे हैं, दो दिन बाद आए चार दिन बाद आए कोई दिक्कत नहीं है, रिजल्ट में गड़बड़ी ना हो।
मतलब सही रिजल्ट है।
अभी जैसे कुछ बीएड वाले भी कहते हैं कि रिजल्ट आ गया है, इस पर भी हमने बात किया, तो उन लोगों का ये कहना था कि बीएड वाले का रिजल्ट हम लोग नहीं दिए हैं, लेकिन अगर हो सकता है कुछ तकनीकी कारण से बीएड वाले चले गए हों तो वो लोग बाहर हो जाएंगे, लेकिन बीएड का रिजल्ट दिए नहीं है। जो डीएलएड भी और बीएड दोनों होगा वैसे अभ्यर्थी का रिजल्ट है। तो अब दे-, देखना है कि क्या होता है आगे। हमने सारी समस्याओं से अवगत करा दिया है, लेकिन सरकार से हमारी मांग है कि आप एक और लिस्ट जारी करने के लिए बीपीएससी को दीजिए इजाज़त, ताकि सीट खाली ना रहे। अगर सीट खाली रहेगा तो हम लोग आंदोलन करेंगे।
चलिए, तो आपने सुना छात्र नेता दिलीप का क्या कुछ कहना। इस तमाम खबरों को बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।